नमस्कार, मैं हूं Sukriti Roy और आप देख रहे हैं वनइंडिया हिंदी। यूपी के बागपत में उस वक्त सनसनी मच गई जब पूर्वांचल के कुख्यात डॉन मुन्ना बजरंगी की जेल में गोली मारकर हत्या कर दी गई। पुलिस के मुताबिक मुन्ना बजरंगी को जेल के अंदर सुबह करीब साढ़े छह बजे नजदीक से दस गोलियां मारी गईं और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। मुन्ना बजरंगी पर बीजेपी विधायक कृष्णानंद राय समेत 40 हत्याओं के केस और रंगदारी के कई मुकदमे दर्ज थे। मुन्ना बजरंगी की हत्या का आरोप वेस्ट यूपी और उत्तराखंड के कुख्यात डॉन सुनील राठी पर लगा है। आइए आपको बताते हैं कौन है सुनील राठी। सुनील राठी एक कुख्यात डॉन है जिसका दबदबा पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में है। एडीजी जेल के मुताबिक मुन्ना बजरंगी और सुनील राठी के बीच पुरानी दुश्मनी थी। जिस तरह मुन्ना बजरंगी कभी पूर्वांचल का मोस्ट वांटेड रहा, ठीक उसी तरह अपराध की दुनिया में सुनील का नाम भी कुछ कम नहीं है। मुन्ना बजरंगी की तरह ही सुनील राठी के भी राजनीतिक संबंध रहे हैं। सुनील राठी की मां राजबाला पिछले विधानसभा चुनाव में यूपी की छपरौली सीट से बसपा के टिकट पर चुनाव भी लड़ चुकी हैं। वहीं यूपी के बागपत के रहने वाले सुनील राठी ने अपने पिता की मौत के बाद अपराध की दुनिया में कदम रखा और धीरे-धीरे अपना वर्चस्व बढ़ा लिया। राठी को पिछले साल जबरन वसूली के एक मामले में उत्तराखंड से गिरफ्तार किया गया और रुड़की जेल में बंद कर दिया गया था। यहाँ राठी ने कहा कि रुड़की जेल में उसकी जान को खतरा है, इसलिए उसे उसके गृह जनपद बागपत की जेल में शिफ्ट किया जाए। इसके बाद हाल ही में सुनील राठी को बागपत जेल में शिफ्ट किया गया था। वहीं रविवार शाम को भी मुन्ना बजरंगी को एक केस के सिलसिले में पेशी के लिए झांसी से बागपत जेल लाया गया था। मुन्ना बजरंगी और सुनील राठी को बागपत जेल की एक ही बैरक में रखा गया था। यूपी पुलिस के एडीजी जेल के मुताबिक सोमवार सुबह करीब साढ़े छह बजे सुनील राठी ने मुन्ना बजरंगी की गोली मारकर हत्या कर दी और पिस्तौल को गटर में छिपा दिया। पुलिस को अभी तक हत्या में बरामद पिस्तौल नहीं मिली है। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस मामले में जेलर को सस्पेंड कर न्यायिक जांच के आदेश दिए हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।